प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।
तेईस जुलाई मंगलवार। पहला पाठ नबी मीका का ग्रंथ, अध्याय सात, पद संख्याएँ चौदह से पंद्रह, अठारह से बीस तक। वह हमारे सभी पाप गहरे समुद्र में फेंक देगा। तू अपना डंडा लेकर अपनी प्रजा, अपनी विरासत की भेड़ें चराने की कृपा कर। वे जंगल और बंजर भूमि में अकेली ही पड़ी हुई हैं। प्राचीन काल की तरह उन्हें बाशान तथा गिलाद में चरने दे। जिन दिनों तू हमें मिस्र से निकाल लाया, उन्हीं दिनों की तरह हमें चमत्कार दिखा। तेरे सादृश्य कौन ऐसा ईश्वर है जो अपराध हरता और अपनी प्रजा का पाप अनदेखा करता है, जो अपना क्रोध बनाए नहीं रखता बल्कि दया करना चाहता है। वह फिर हम पर दया करेगा, हमारे अपराध पैरों तले रौंद देगा और हमारे सभी पाप गहरे समुद्र में फेंकेगा। तू याकूब के लिए अपनी सत्य प्रतिज्ञता और इब्राहिम के लिए अपनी दयालुता प्रदर्शित करेगा, जैसे कि तूने शपथ खाकर हमारे पूर्वजों से प्रतिज्ञा की है। यह प्रभु की वाणी है।
संत मत्ती के अनुसार पवित्र सुसमाचार अध्याय 12 वाक्य संख्या 46 से लेकर 50 तक। ईसा लोगों को उपदेश दे ही रहे थे कि उनकी माता और भाई आए, वे घर के बाहर थे और उनसे मिलना चाहते थे।
किसी ने ईसा से कहा, देखिए, आपकी माता और आपके भाई बाहर हैं, वे आपसे मिलना चाहते हैं। ईसा ने उससे कहा, कौन है मेरी माता, कौन है मेरे भाई? और हाथ से अपने शिष्यों की ओर संकेत करते हुए उन्होंने कहा, देखो, ये है मेरी माता और मेरे भाई, क्योंकि जो स्वर्गिक पिता की इच्छा पूरी करता है वही है मेरा भाई, मेरी बहन और मेरी माता। यह प्रभु का पवित्र सुसमाचार है। ख्रिस्त प्रभु की जय। यीशु में मेरे प्रिय भाई और बहनों, हमारे जीवन में लगातार हम लोग ईश्वर की इच्छा को पूरी करने के लिए प्रयत्न करते रहते हैं। अपने दैनिक जीवन में, अपने व्यवहार में, अपने बातचीत में, सामाजिक जीवन में, आध्यात्मिक जीवन में, हर प्रकार के परिवेश में हम लोग हरदम कोशिश करते हैं कि हमारे जीवन के द्वारा ईश्वर की इच्छा पूरी हो। और ईश्वर की इच्छा को जानने के लिए हम लोग प्रार्थना करते हैं, मनन चिंतन करते हैं, ध्यान में बैठते हैं, पूजा पाठ करते हैं, मिसा पूजा बलिदान में भाग लेते हैं। और वह एक माध्यम के रूप में हमारे जीवन को ईश्वर की इच्छा से जोड़ता है। और यही वह एक माध्यम होता है जिसके द्वारा हम लोग ईश्वरीय इच्छा को जानने की कोशिश करते हैं और संस्कारों के द्वारा ईश्वर की इच्छा को जानते हैं और उन्हीं के अनुरूप अपने जीवन को बिताते हैं। जब हम इच्छा कहते हैं तो हमारे जीवन में बहुत सारी ऐसी कामनाएँ, अभिलाषाएँ होती हैं जो हमारी सोच पर और हमारे दृष्टिकोण पर आधारित होती है। लेकिन वहीं दूसरी ओर जब हम ईश्वरीय इच्छा की बात करते हैं तो वह ईश्वरीय योजना पर आधारित होती है और उसी को हम जानने की कोशिश करते हैं, अपने जीवन में आत्मसात करने की कोशिश करते हैं। मनुष्य होने के नाते हमारी इच्छाएँ ईश्वर की इच्छा से भिन्न होती हैं। हमारी इच्छाएँ सांसारिकता के प्रभाव में होती है और उसी के प्रभाव में होते हुए कभी-कभी जो हमारी इच्छाएँ होती हैं वे हमें पाप की ओर लेकर चलती है, ईश्वर से दूर भटकाती है। उसी के विषय में नबी मीका अपने लोगों को बताने की कोशिश करता है कि वे लोग ईश्वरीय इच्छा के विरुद्ध अपने जीवन को बिता रहे हैं और इसका परिणाम क्या हुआ कि ईश्वर ने उनका परित्याग कर दिया है। उनके जीवन में घोर कठिनाइयाँ आ गई हैं, कष्ट आ गए हैं और वे लोग कराहते हैं। उनके जीवन में परिवर्तन लाने के लिए उनके जीवन में ईश्वरीय इच्छा की पूर्ति के लिए उन्हें प्रेरित करने के लिए नबी मीका उन्हें बताना चाहते हैं कि उन्हें क्या करना चाहिए। हम अध्याय 6 वाक्य संख्या 8 में पढ़ते हैं, जहां पर नबी मीका ईश्वर की योजना को, ईश्वर की इच्छा को अपने लोगों के सामने रखते हुए कहता है, मनुष्य तुमको बताया गया है कि उचित क्या है और प्रभु तुमसे क्या चाहता है। यह इतना ही है, न्यायपूर्ण व्यवहार, कोमल भक्ति और ईश्वर के सामने विनयपूर्ण आचरण। संभवतः नबी मीका यहां पर ईश्वर के शब्दों को उनकी प्रजा के सामने रखते हुए कहना चाहते हैं कि उनके जीवन में न्यायपूर्ण व्यवहार आना है, क्योंकि वे लोग अन्यायी हो गए थे। उनका जीवन धन की ओर अधिक हो गया था। उनका जीवन जमीन पर, जमीन की लेन देन पर अधिक हो गया था और इसी कारण से वे लोग पाप कर रहे थे, क्योंकि वे लोग स्वार्थी हो गए थे, क्योंकि वे लोग धन के प्रति लिप्त हो गए थे और यही कारण था कि वे लोग प्रभु के मार्ग से दूर हो गए थे। उनके जीवन में कोमल भक्ति नहीं रह गई थी, क्योंकि वे लोग दूसरे देवी देवताओं की पूजा करते थे, दूसरे देवी देवताओं पर भरोसा करते थे और इसलिए वे ईश्वरीय भक्ति से अलग हो गए थे। ईश्वर के सामने उनका जो आचरण था अब वह विनयपूर्ण नहीं रहा। वे लोग क्रूर हो गए थे, वे लोग अत्याचारी हो गए थे, उनकी भावना द्वेष हो गई थी और इसी कारण से ईश्वर के सामने वे विनयपूर्ण आचरण करने में असमर्थ थे। इसलिए यहां पर नबी मीका उन्हें एक मार्ग बताता है कि कैसे उनके स्वभाव में, उनके मनोभाव में एक परिवर्तन लेकर आने की अति आवश्यकता है, जिससे वे लोग ईश्वरीय योजना के लिए अपने जीवन को समर्पित कर पाए। नबी मीका यहां पर बताने की कोशिश करता है कि ईश्वर की इच्छा उनके आचरण से, उनके स्वभाव से संबंधित है और जब वे लोग ऐसे जीवन जीने में असमर्थ हो जाते हैं तो उनके जीवन में दुख दर्द आता है और इसी अवस्था में वे लोग ईश्वर को पुकारते हैं, ईश्वर के सामने अपनी प्रार्थनाओं को रखते हैं। हम अध्याय 7 वाक्य संख्या 7 में पढ़ते हैं, जहां पर वचन कहता है, मैं प्रभु की राह देखता रहूंगा, मैं अपने मुक्तिदाता पर भरोसा रखूंगा, मेरा ईश्वर मेरी प्रार्थना स्वीकार करेगा। यहां पर एक ऐसे व्यक्ति को प्रभु के सामने विनती करते हुए बताया गया है जो प्रभु पर भरोसा रखता है।
कि वह उसकी सुधि लेगा। इसलिए वह कहता है कि मैं प्रभु की राह देखता रहूँगा, उस पर भरोसा करता रहूँगा और ईश्वर मेरी प्रार्थना सुनेगा। ईश्वर क्यों उसकी प्रार्थना सुनेगा? यहाँ पर नबी मीका ईश्वर के दो स्वभाव को हमारे सामने रखते हुए कहता है कि ईश्वर अपनी प्रजा की सुधि लेता है। ईश्वर के सामने मनुष्य के पाप नहीं, बल्कि उनके प्रेमी स्वभाव अत्यंत महत्वपूर्ण होते हैं। ईश्वरीय दया, ईश्वरीय प्रेम महान होता है, ना कि मनुष्य का पाप। और वह बताने की कोशिश करता है कि ईश्वर का स्वभाव मनुष्य के स्वभाव से विपरीत है और इसलिए वह अपने लोगों की सुधि लेगा। हम, हम अध्याय 7 वाक्य संख्या 20 में पढ़ते हैं, जहाँ पर वचन कहता है, तेरे सदृश कौन ऐसा ईश्वर है जो अपराध हरता और अपनी प्रजा का पाप अनदेखा करता है, जो अपना क्रोध बनाए नहीं रखता बल्कि दया करना चाहता है। यहाँ पर नबी मीका ईश्वर के दयामय स्वभाव को अपने लोगों के सामने रखता है और कहता है कि तुम्हारे पाप से बढ़कर ईश्वर की दया है और उसी पर उन्हें विश्वास करने की जरूरत है। यहाँ पर वचन कहता है, तेरे सदृश कौन ऐसा ईश्वर है जो अपराध हरता और अपनी प्रजा का पाप अनदेखा करता है, जो अपना क्रोध बनाए नहीं रखता बल्कि दया करना चाहता है। और ईश्वर के उसी स्वभाव के लिए वह अपने लोगों को प्रेरित करता है कि उन्हें अपने मार्ग को त्याग देना चाहिए, ईश्वर पर विश्वास करना चाहिए कि वह उनकी सुधि लेगा, उनके पापों से उन्हें छुड़ाएगा और उसे अपने राज्य में प्रवेश करने देगा। आगे हम वचन में पढ़ते हैं, वह फिर हम पर दया करेगा, हमारे अपराध पैरों तले रौंद देगा और हमारे सभी पाप गहरे समुद्र में फेंकेगा। यहाँ पर नबी मीका कहना चाहते हैं कि ईश्वर का स्वभाव लोगों के पाप को स्मरण करने का नहीं, बल्कि उनके पापमय स्वभाव को उनसे दूर करने का है। और इसलिए यहाँ पर नबी मीका कहता है कि वह उनके पापों को समुद्र में फेंकेगा, वहाँ से वे सारे पाप दोबारा उनके पास नहीं आ सकते हैं। नबी मीका ईश्वर के दूसरे स्वभाव को हमारे सामने रखते हुए कहते हैं कि ईश्वर सत्य प्रतिज्ञा ईश्वर है। वह अपनी प्रतिज्ञाओं को सदैव याद रखता है और उन्हीं के अनुसार हमारी सुधि लेगा। हम अध्याय 7 वाक्य संख्या 20 में पढ़ते हैं, जहाँ पर वचन कहता है, तू याकूब के लिए अपने सत्य प्रतिज्ञता और इब्राहिम के लिए अपनी दयालुता प्रदर्शित करेगा, जैसा कि तूने शपथ खाकर हमारे पूर्वजों से प्रतिज्ञा की थी।
यहाँ पर ईश्वर के द्वारा की हुई प्रतिज्ञा को अपने लोगों के सामने रखते हुए अपने बातों को अंत करता है कि ईश्वर सत्य प्रतिज्ञा है, ईश्वर अपने लोगों की जरूर सुधि लेगा और इसलिए उन्हें पूर्ण विश्वास करते हुए ईश्वर की ओर अभिमुख होना है, ईश्वर की ओर वापस आना है। यीशु में मेरे प्रिय भाई और बहनों, हमारे जीवन में बहुत बार ऐसे अवसर आते हैं जब हम अपने आप को कोसते हैं, अपने आप को धिक्कारते हैं, क्योंकि हमारे स्वभाव गलत थे, हमारे स्वभाव पापमय थे। लेकिन इन सभी अवसरों में भी हमें अपनी निगाहें ईश्वर की ओर लगाए रखने के लिए नबी मीका एक अवसर देता है। हमें ईश्वर के स्वभाव को अपने जीवन में देखना है, ना कि हमारे मनोभाव को, हमारे स्वभाव को। और इसलिए ईश्वर के दयामय स्वभाव, ईश्वर के सत्य प्रतिज्ञता का स्वभाव हमारी सुधि लेगा। और जब ईश्वर हमारी सुधि लेता है तो हमें चाहिए कि हम उसकी इच्छा को अपने जीवन में पूरा करें। आज के सुसमाचार में प्रभु यीशु ईश्वर की इच्छा को पूरी करने का एक प्रतिफल हमें बताते हैं कि जो व्यक्ति ईश्वर की इच्छा पूरी करता है उनका संबंध ईश्वर के साथ जुड़ जाता है। वे त्रिएक ईश्वर के साथ एक अस्थायी संबंध को बनाते हैं और जिनके कारण उनका रिश्ता ईश्वर के साथ सदैव जुड़ जाता है। हम देखते हैं कि प्रभु यीशु लोगों को pravachan दे रहे हैं और इसी के बीच उनकी माता और उनके भाई आते हैं और लोग यह संदेश उन तक पहुंचाते हैं कि बाहर आपकी माता और भाई खड़े हैं। यहां पर प्रभु यीशु इस अवसर को उन्हें शिक्षित करने के लिए लेते हैं। बहुत बार हम लोगों को लगता है कि यहां पर प्रभु यीशु अपनी माता का अवहेलना करता है, उसका तिरस्कार करता है, लेकिन यह अवसर प्रभु यीशु लेते हैं माता मरियम के रूप में उनके सामने एक जीवंत उदाहरण रखने के लिए। वह अपनी माता को लोगों के सामने एक जीवंत उदाहरण के रूप में रखते हैं कि एक व्यक्ति जो ईश्वर की इच्छा पूरी करता है वह कैसा हो सकता है, उसका स्वभाव कैसा हो सकता है, उसका संबंध ईश्वर के साथ कैसा हो सकता है। और इसलिए प्रभु यीशु कहते हैं, कौन है मेरी माता, कौन है मेरे भाई। और अपने शिष्यों की ओर निगाहें दौड़ाते हुए, उनकी ओर हाथे बढ़ाते हुए कहते हैं, देखो ये है मेरी माता और मेरे भाई, क्योंकि जो मेरे स्वर्गिक पिता की इच्छा पूरी करता है वही है मेरा भाई, मेरी बहन और मेरी माता।
हम संत लूकस के सुसमाचार अध्याय एक वाक्य संख्या अड़तीस में पढ़ते हैं, जहाँ पर स्वर्गदूत के अभिवादन और उनके संदेश के प्रत्युत्तर में माता मरियम के वचन को रखा गया है, जहाँ पर माता मरियम कहती है, देखिए मैं प्रभु की दासी हूँ, आपका कथन मुझमें पूरा हो जाए। वह पूर्ण रूप से ईश्वर की इच्छा के लिए अपने आप के जीवन को समर्पित कर देती है। ईश्वर की इच्छा उसके लिए सर्वे सर्वा होती है। प्रभु की उसी इच्छा को पूरी करते हुए आज वह प्रभु के सुसमाचार कार्य में उसकी सहायता करने पहुँची है। यीशु में मेरे प्रिय भाई और बहनों, ईश्वरीय इच्छा हमारे लिए सर्वे सर्वा होना चाहिए। हमें लगातार अपने जीवन में प्रयत्न करते रहना है कि हम सदैव ईश्वर की इच्छा के लिए अपने आप को माता मरियम की भांति समर्पित कर पाएँ। आइए हम आज माता मरियम से विशेष कृपा की याचना करते हैं, उससे मध्यस्थ प्रार्थना करते हैं कि जैसे उन्हें प्रभु का बल मिला था ईश्वरीय इच्छा को पूरा करने के लिए, वही बल प्राप्त करने के लिए माता मरियम हम में से हर एक लोगों के लिए प्रार्थना करे, ताकि हम अपने जीवन में ईश्वरीय इच्छा के प्रति ईमानदार बने रहें, सदैव ईश्वर की इच्छा को अपने जीवन में पूरी कर सकें। हे सर्वशक्तिमान पिता परमेश्वर, धन्यवाद पिता आज के इस सुंदर दिन के लिए, तुझसे मिले हुए हर एक वरदानों के लिए पिता तुझे धन्यवाद देते हैं। धन्यवाद पिता तेरे प्यार के लिए, तेरी दया के लिए, तेरी कृपा के लिए, जो हमारे जीवन को सदैव अग्रसित करता है, हमें आगे बढ़ाते हुए तेरी इच्छा के लिए अपने आप को समर्पित करने का एक अवसर देता है। पिता, जिस प्रकार से तूने माता मरियम को चुनकर उसे अपने पुत्र की माता के रूप में चुना और वह ईश्वरीय इच्छा के लिए अपने आप को समर्पित कर पाए, क्योंकि तूने उन्हें आशीर्वाद दिया। पिता, जिस प्रकार से तूने उन्हें आशीर्वाद दिया, वही आशीष और कृपा हमें देना पिता, ताकि हम अपने जीवन में तेरी इच्छा को सदैव पूरी कर सकें, तेरी इच्छा को हम सदैव अपने जीवन में लगाए रखें और तेरी कृपा का माध्यम बन सके दूसरे लोगों के लिए भी जो लोग तुझसे दूर हो गए हैं। पिता, आज हम विशेष रूप से माता मरियम की मध्यस्थता द्वारा प्रार्थना करते हैं कि हमारे जीवन को स्पर्श करना, हमारे जीवन को अपने सानिध्य में लेकर के आना और हमें वह बल और बुद्धि प्रदान करना जिनके द्वारा हम सदैव तेरी इच्छा को अपने जीवन में पूर्ण कर सकें। हम यह प्रार्थना करते हैं हमारे प्रभु ख्रिस्त के द्वारा, आमीन।
प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 वाणी।
पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।